स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel maths aware पे। मैं अमित आज रीजनिंग की वो वीडियो लाया हूं जिसमें आज हम बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। किस चीज़ का दूसरी चीज़ से कैसे संबंध बनता है, उसके लिए क्या याद करना है, कहां से याद करना है, वो सब आज बताने वाला हूं इस वीडियो में। सारे क्वेश्चन ध्यान से देखिए, उनको हमें करना कैसे होता है। तो फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। स्पर्श करना, महसूस करना, स्वागत करना तो क्या कहलाएगा। ऐसे क्वेश्चंस में क्या करना होता है, इसका रिलेशन इससे देखना है। जो इन दोनों का आपस में रिलेशन है वही रिलेशन इस शब्द का अगले शब्द के साथ निकालना है, तो वो शब्द निकालना है। इसीलिए इन क्वेश्चंस को सम्बन्धात्मक कहा जाता है, इंग्लिश में Analogy बोलते हैं। तो जैसे हमारा स्पर्श करके हम किसी चीज को महसूस करते हैं, अगर हमें कोई चीज महसूस करनी है तो क्या करेंगे, उसको स्पर्श करेंगे। स्पर्श करने के बाद हमें एहसास होगा, महसूस होगा। जिनकी आंखें नहीं होती हैं तो वो हर चीज का एहसास स्पर्श करके ही महसूस करते हैं। तो उसी तरीके से जो स्वागत करना होता है, स्वागत करना हमारा मुस्कुराना, मतलब किसी का स्वागत हम करेंगे तो कैसे करेंगे, मुस्कुराकर। तो हमें बहुत ज्यादा कई बार ऐसा लगता है कि रीति रिवाज का होगा। देखिए, स्वागत करना रीति रिवाज में आता है, लेकिन यहां जो स्पर्श करना और महसूस करना, तो वो मुस्कुराना से जुड़ा हुआ है स्वागत करना, क्योंकि हम मुस्कुराकर किसी का स्वागत करते हैं। तो इसका ऑप्शन होएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वृद्धन मृत्यु। वृद्धन मृत्यु में क्या डिफरेंस होता है? जैसे वृद्धन का मतलब होता है उम्र बढ़ना, किसी की उम्र बढ़ती है तो वृद्धन कहलाता है, जबकि उसकी जिंदगी समाप्त हो जाती है तो मृत्यु कहलाता है। उसी तरीके से वृद्धि जैसे होती है, वृद्धि मतलब होती है बढ़ोतरी, और वृद्धि का अपोजिट क्या होगा, मतलब यहां वृद्धन, मतलब वृद्धन यहां थोड़ा बढ़ोतरी हो रही थी, लेकिन यहां समाप्ति कर दिया उसने, यहां कमी नहीं की, यहां समाप्ति कर दिया। तो यहां वृद्धि के अपोजिट हम सोचते हैं कि यार ह्रास होगा, कमी, लेकिन ऐसा नहीं है। इन दोनों का रिलेशन क्या कहता है कि ये बढ़ोतरी हो रही थी लेकिन यहां खत्म ही हो गया, यहां भी वृद्धि है तो समाप्त हमारा आंसर होगा, ना कि ह्रास। जिस किसी को कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं क्या आपको डाउट है, आप क्या कहना चाहते हैं। अगर किसी को लगता है ये आंसर नहीं है तो विद लॉजिक मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें और फिर हम उस पर डिस्कस करेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वीडियो बढ़िया लगती है तो लाइक जरूर कर दीजिए, बहुत मेहनत के साथ आप लोगों के लिए वीडियो बनाई जाती है।
श्रद्धा रखना, उपासना करना। श्रद्धा रखते कैसे हैं? मतलब किसी में श्रद्धा दिखा रहे हैं तो कैसे दिखाएंगे? उपासना करके। और किसी का गुणगान करना है तो उसकी महिमा गाएंगे, दूसरों को बताएंगे, उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा बातें करेंगे, तो उसके लिए हम गुणगान के लिए हम कह सकते हैं कि महिमा करना। जैसे श्रद्धा रखना का उपासना से, उपासना करना से संबंध होता है, वैसे ही गुणगान करने का संबंध जो होता है वो महिमा करने से होता है, मतलब दूसरों को बताने से, दूसरों तक पहुंचाने से, तब जाके उसका आंसर आएगा महिमा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? इसके अंदर हमें बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो अभी मैं बीच में आपको कहीं भी, भी किसी भी टाइम पे बताऊंगा, कहां से कैसे याद करना है, किन किन चीजों को इनके लिए ज्यादा याद करना है। जैसे हम देखते हैं कि लोग कहां कहां रह सकते हैं, जैसे कोई सन्यासी है तो वो मठ में रहेगा, ऐसे ही जो जानवर होते हैं जैसे शेर है वो मांद में रहेगा, चूहा है जो बिल में रहेगा। फिर कौन सा इंस्ट्रूमेंट किस चीज में काम आता है तो इंस्ट्रूमेंट यूज करे जा सकते हैं। किस विटामिन की वजह से कौन सी बीमारी होती है वो करा जा सकता है, उसके बारे में अभी बीच-बीच में हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए देखिए तो आपको बहुत फायदा होने वाला है। पृथ्वी, सूर्य, तो चंद्रमा के बारे में पूछा है। पृथ्वी, सूर्य, देखिए पृथ्वी और सूर्य में क्या रिलेशन है और वही रिलेशन चंद्रमा का किसके साथ है, हमसे ये पूछा है। तो यहां हम देखेंगे जो पृथ्वी है वो एक प्लेनेट है सूर्य के लिए, वैसे ही चंद्रमा जो प्लेनेट है वो है पृथ्वी के लिए। तो इस तरीके से हम बात करेंगे कि चंद्रमा के लिए कौन आएगा, पृथ्वी। तो जैसे पृथ्वी सूर्य से संबंधित होती है वैसे ही चंद्रमा जो है वो पृथ्वी से रिलेटेड होता है। तो इसमें हम देख सकते हैं कौन-कौन से प्लेनेट किसके चारों तरफ घूमते हैं, कौन किसका प्लेनेट कहलाता है, ये सारी चीजें हम पढ़ सकते हैं। तो कितने प्लेनेट्स हो सकते हैं तो वो उन सबको स्टडी किया जा सकता है, तो वो सारे इसमें काम आ सकते हैं। बढ़ई आरी, बढ़ई जो है वो किस इंस्ट्रूमेंट से काम करता है, आरी से। मतलब यहां बात की गई है कि कौन सा औजार बढ़ई प्रयोग करता है, तो उसी तरीके से उसने कहा कि बढ़ई जो है वो आरी का प्रयोग करता है, तो मेसन जो होता है वो किसका प्रयोग करता है। मेसन होता कौन है, जो घर बनाते हैं। तो घर जो बनाते हैं मतलब मिस्त्री जो होते हैं जो घर बनाते हैं, वो घर बनाने के लिए हथौड़ा, ईंट, फावड़ा, करनी। देखिए हथौड़ा जो है वो उसका औजार नहीं होता है, ईंट कोई औजार होता ही नहीं है, फावड़ा जो है फावड़ा मजदूर का औजार होता है, जबकि मेसन का जो औजार होता है वो होता है करनी। तो मेसन के लिए हम करनी का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ हमने देखा कि हम देख पा रहे हैं कि यहाँ हमें किसका यूज करना है, औजार का। तो यहाँ औजार कौन व्यक्ति या जो किसी काम में निपुण होता है वो कौन-कौन से औजारों का प्रयोग करता है। जैसे अगर यहाँ डॉक्टर की बात करते तो हम स्टेथोस्कोप की बात करते। इस तरीके से हम देखते हैं, जैसे टीचर की बात करते तो पेन की बात करते, मार्कर की बात करते, बोर्ड की बात करते। तो इस तरीके से जो जिस औजार का प्रयोग करता है, इंस्ट्रूमेंट जो भी जैसे यूज करता है, तो वो यहाँ हम यूज कर सकते हैं। फिर पैसा होता है, किस देश की करेंसी कौन सी होती है वो भी हम याद कर सकते हैं। उनसे उन्हें याद करेंगे तो उनसे रिलेटेड आएगा। जैसे भारत रुपया, तो जापान आगे आपसे पूछ लेगा कि वहां क्या यूज होता है, तो उस तरीके से हम उनको याद करेंगे। तो ये चीजें मैं आपको हर क्वेश्चन में बता रहा हूं थोड़ा-थोड़ा करके, ताकि आपको पता चले इन क्वेश्चंस को करने के लिए आपको क्या-क्या याद करना होगा। संगीत, ताल, जैसे संगीत की एक ताल होती है, वैसे ही जो डिजाइन होता है, डिजाइन जो होता है ना सममिति के से चलता है। सममिति होता है कि मतलब जो चीज आप बना रहे हैं उसकी सिमिलैरिटी, मतलब एक छोटा डिजाइन बनाते हैं फिर बड़े डिजाइन उसमें कन्वर्ट करते हैं, तो उसको कंपेयर करते हैं, उनका रेशियो बनाते हैं, उनके रेशियो बना के उसमें उन चीज़ों को इन्वॉल्व करते हैं, वो होता है आपका आंसर। तो जैसे हमने बात की थी, तो यहाँ हम क्या कह सकते हैं कि यहाँ हमारा जो आंसर होगा वो सममिति होगा। संगीत, ताल, डिजाइन, सममिति। अब हम बात करते हैं कि जैसे हम बात कर सकते हैं कि लोग कहां-कहां रहते हैं, होम एंड प्लेसेस, उनको याद किया जा सकता है। जैसे अगर हम अपराधी की बात करेंगे तो अपराधी जो है वो जेल में रहेगा, तो अपराधी कहीं लिखा है तो उसके लिए प्रिजन बोला जाएगा, जबकि अगर हम भिक्षु की बात करते हैं तो मठ बोला जाएगा। तो अगर आपको बोला जाए कि अपराधी, यहां आपके लिए अपराधी लिखा हुआ है और उसका रिलेशन आपको कहता है आपकी जेल से, तो और आपसे पूछता है यहां कि भिक्षु, भिक्षु, भिक्षु के लिए पूछेगा तो भिक्षु के लिए आपको बोलना पड़ेगा मठ। तो इस तरह के रिलेशन, तो उसके लिए कुछ बता रहा हूं। जैसे ऑफिसर होता है तो ऑफिसर मतलब जो भी अफसर हो लोग होते हैं वो कहां रुकते हैं, कहां रहते हैं, बंगलों में। तो बंगलो उनको अलॉट होता है, वहां उनको रहने को दिया जाता है। तो अगर हम ऑफिसर की बात करेंगे तो बंगलों की बात करेंगे। अगर हम भिक्षुणी की बात करेंगे मतलब नन, एक भिक्षु होता है एक भिक्षुणी होता है मतलब फीमेल, तो अगर उनकी बात करते हैं तो वो कहाँ रहते हैं, वो कॉन्वेंट में रहते हैं। तो कॉन्वेंट में भिक्षुणी के लिए बनाया जाता है, तो वहां उसको याद कर सकते हैं। पादरी कहाँ रहते हैं, पार्सोनेज में, तो उनके लिए पार्सोनेज यूज करा जाएगा।
कैदी, स्पेशल कैदी, अपराधी की बात करते हैं तो जेल, और कैदी की बात करते हैं तो सेल, जिस सेल में कहते हैं ना उस सेल में उसको रखा गया तो वो सेल होता है। लेकिन अगर हम सिपाही की बात करते हैं तो बैरक्स होता है, कैंप होते हैं, तो उनके लिए हम क्या यूज करेंगे, बैरक्स। पागल है तो एसाइलम में भेजेंगे, रेफ्यूजीज हैं तो भी हम एसाइलम में भेजेंगे, और जो नोबल मैन होते हैं उनको कैसल में भेजा जाता है। इन सबको मैं आप लोगों को लिख के भी प्रोवाइड करूंगा, नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूंगा आप लोगों को इसका पीडीएफ देने की। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बीच बीच में मैं आप लोगों को बताऊंगा किस किस चीज को आप याद कर सकते हैं, तो ऐसे करके आप इनको याद कर पाएंगे और फिर इनके रिलेटेड क्वेश्चंस आपको एग्जाम में मिलेंगे। छाता, धूप, ओजोन किसके लिए यूज होगा तो वो हमें देखना है। छाता, धूप। अब छाता हमें धूप से बचाता है, छाता हमें धूप से बचाता है। देखिए छाता हमारा बारिश के लिए भी यूज हो सकता है, लेकिन यहाँ छाता और धूप दिया है। छाता हम धूप से बचने के लिए प्रयोग कर सकते हैं, तो छाता और धूप का जो रिलेशन बनेगा वो उससे बचने के लिए बनेगा। तो जो ओजोन होती है, ओजोन हमें बचाती है, और ओजोन जो हमें बता, बचाती है वो बचाती है पैराबैंगनी किरणों से। तो इसका मतलब यहाँ इनके रिलेशन देखे गए हैं कि वो किससे हमें सेफ्टी प्रोवाइड कर रहा है, तो उसके अनुसार हमें आंसर देना पड़ेगा। तो ओजोन का आंसर होगा पैराबैंगनी किरणें। फूल, गुलदस्ता। अब देखिए यहां क्या होता है कि यहां है कि मिलके क्या बनाया है, मिलके क्या बनाया, तो कलेक्टिव नाउन की बात की गई है, कलेक्शन, कलेक्शन होके क्या होगा, तो फूल से अगर गुलदस्ता बनेगा तो हमारे अपराधी अगर एक साथ मिल जाएंगे तो अपराधी, अब देखिए अपराधी मिल गए तो आप लोग सोचेंगे अपराध हुआ होगा, अपराध करने जा रहे होंगे, लेकिन हो सकता है कि वो अपराध करने जा रहे हैं, अपराधी हैं तो अपराध करेंगे, बट यहां क्या कर रहे हैं, क्या करते हैं वो पूछा ही नहीं है। तो इसलिए बहुत से बच्चे जो है ना अपराध का अपराधी का आंसर अपराध लिख देते हैं, जबकि यहां आपसे पूछा है कि कलेक्ट, कलेक्शन, कलेक्ट होके क्या बनेगा, तो कलेक्ट होके क्या बनेगा उससे आपसे पूछता है। तो जिस तरीके से फूल मिल मिल के गुलदस्ता बनाते हैं, वैसे ही अपराधी मिल मिल के गिरोह बनाते हैं। तो आपका आंसर जो होगा वो बी होगा, ना कि सी। रतौंधी, रतौंधी बीमारी जो होती है वो विटामिन ए की कमी से होती है, जबकि जो स्कर्वी बीमारी होती है वो विटामिन सी की कमी से होती है। तो यहां आपसे बीमारियों के बारे में बात करेगा, तो बीमारी कौन से विटामिन की वजह से कौन सी बीमारी होती है, कौन से खाने की वजह से कौन सी बीमारी होती है। जैसे गाजर ना खाने की वजह से आपकी आंखें कमजोर होती हैं, तो उसी तरीके से आपसे बोलेगा किसकी कमी से कौन सी चीजें होती हैं, या फिर आपकी कोई गलत आदत की वजह से, जैसे आपके स्मोकिंग की वजह से फेफड़े खराब होते हैं तो स्मोकिंग और फेफड़े लिखा होगा, तो दूसरी तरफ आपसे दारू लेगा तो लीवर लिखा होगा। तो इस तरीके से उनको याद कर सकते हैं, वहां से आपको आंसर मिल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, समाचार पत्र संपादक। समाचार पत्र है तो संपादक है, और नाटक है तो कौन होगा? देखिए, संपादक जो होते हैं वो पत्रिका लिखते हैं, तो समाचार पत्र जो होता है वहां आ जाएगा। तो जैसे समाचार पत्र में खबरें को अरेंज करते हैं ना संपादक, उसी तरीके से नाटक जब होता है तो नाटक के टाइम पर जो निर्देशक होता है वो वही काम करता है, सब चीज़ों को अरेंज करने का। तो समाचार पत्र लिखने के टाइम पे संपादक का जो रोल होता है, नाटक के टाइम पर वो निर्देशक का रोल होता है। तो यहां हम कर सकते हैं कि कौन सी चीज में कौन रोल प्ले करता है। जैसे पढ़ाई टीचर, अपराध अपराधी, वह POLICE, जो POLICE के लिए आप क्या कह सकते हैं, कानून व्यवस्था POLICE. तो ऐसे करके जिसका प्रोफेशन होता है तो वो यहां पर दिया जाएगा। तो प्रोफेशन आप याद कर सकते हैं, प्रोफेशन से हमें बहुत हेल्प मिलती है कि प्रोफेशन से रिलेटेड हमें क्वेश्चन मिल सकते हैं। घड़ी समय, अब देखिए यहां पर है यूजेबिलिटी। यूजेबिलिटी कौन चीज कैसे यूज होती है, तो घड़ी को किस लिए यूज किया जाता है, समय देखने के लिए। तो घड़ी को समय देखने के लिए यूज किया जाता है। तो उसी तरीके से थर्मोमीटर जो होता है वो हमें तापमान बताता है। तो यूजेबिलिटी क्या है उसकी, तापमान बताना। तो इस तरीके से हम पता करेंगे कि इनके रिलेशन और इनके रिलेशन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहता है, पुस्तक लेखक। पुस्तक की जो होता है, पुस्तक कौन लिखता है, एक लेखक लिखता है। और मूर्ति को कौन बनाता है, तो यहां देखिए इसको, इसको करने वाला कौन है, लेखक। तो इसको भी तो बनाने वाला होगा ना, इसको लिखने वाला लेखक है। तो मूर्ति, मूर्ति क्या होती है, बनाई जाती है। पुस्तक क्या होती है, लिखी जाती है। लिखता कौन है, मतलब उसको यह है कि एक तरीके से रचना किसने की है, हम ये कह सकते हैं। तो हम यहां देख सकते हैं कौन किस चीज को बनाता है। जैसे घर है तो मेसन ने बनाया, बिल्डर ने बनाया, और पुस्तक है तो लेखक ने लिखी। जो मूर्ति है तो वो कौन लिख बनाएगा, तो उसमें देखेंगे उसकी रचना किसने की है। तो कौन करता है, मूर्तिकार करता है। चित्रकार जो होता है, अगर चित्र की बात करता हो तो चित्रकार हो जाता, घर की बात करता हो तो मेसन हो जाता, मूर्ति की बात की तो मूर्तिकार यहां पर आएगा। तो इनमें जो अगली चीजें हैं जो हम याद कर सकते हैं वो जैसे अभी मैंने आपको बताया था कि लोगों को रहने की जगह, उसी तरीके से जो जानवर होते हैं उनकी रहने की जगह याद की जा सकती है। जैसे Kennel, K E double N E L, K E double N E L, kennel. अगर आपसे पूछा जाए ये किससे संबंधित है, तो ये कुत्ते से संबंधित होता है, डॉग से, कि वो जो कुत्तों को रखा जाता है उस जगह को कैनल कहते हैं। हॉर्स को अगर कहीं रखा जाएगा, घोड़े को कहीं रखा जाएगा तो तबेले में रखा जाएगा। उसको अगर इंग्लिश में हॉर्स लिख के दिया तो स्टेबल होगा। चूहे की बात करेंगे तो बिल में रहता है। मकड़ी की बात करते हैं तो जाल में रहता है। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि इनको यूज करेंगे ना तो ये बहुत हेल्प करने वाले हैं हम लोगों को। कौन कहाँ रहता है, जैसे शेर है तो मांद में रहता है, भेड़ होता है वो पेन बोलते हैं, भेड़ जहां रहता है पेन या फिर फोल्ड हम उसको बोलते हैं। पक्षियां कहाँ रहते हैं, घोंसलों में रहते हैं। मधुमक्खी कहाँ रहती है, छत्ते में रहती है। जो आपकी मछलियां होती हैं या वाटर प्लांट्स होता है तो उसके लिए कौन सा वर्ड यूज होता है, एक्वेरियम। एक्वेरियम ज्यादा यूज करेंगे बजाय तालाब और उसके, क्योंकि एक्वेरियम में सबको रखा जा सकता है। बाघ की बात करेंगे तो लेयर होता है, एल ए I R. तो इस तरीके से अब हम इसमें डेन लिख देते हैं, जो हम ये गलतियां करते हैं तो उनसे बचना है हमें और उन चीजों को याद कर सकते हैं जो चीजें हमारी इसमें यूज होती हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दुख, मृत्यु। दुख है तो किसी की मृत्यु होने पर दुख मनाते हैं। उसी प्रकार से जब यहां मृत्यु की बात की गई है तो यहां जन्म की बात की जाएगी, क्योंकि जन्म पे खुशी मनाई जाती है। खुशी जो है वो हमारी यहां बहुत सी चीजों से रिलेटेड हो सकती है, लेकिन इस संबंध के अनुसार दुख कब मनाया गया, मृत्यु पे, तो खुशी कब मनाई जाएगी, जीवन पे। तो जन्म हमारा आंसर होगा, बाकी चीजों को देखेंगे भी नहीं, क्योंकि ये मृत्यु और जन्म एक दूसरे के अपोजिट है, जैसे दुख और खुशी एक दूसरे के अपोजिट हैं। तो अपोजिट वर्ड्स याद कर सकते हैं, अपोजिट वर्ड्स याद करके उससे बहुत हेल्प मिलेगी, एग्जाम्स में बहुत ज्यादा हेल्प मिलती है, क्योंकि अपोजिट वर्ड्स के क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। लड़की के लिए सुंदर तो लड़के के लिए क्या होगा? जैसे जो लड़कियां होती हैं वो दिखने में जब अच्छी लगती हैं तो उनको सुंदर बोला जाता है, जबकि जो लड़के होते हैं उनको तो लड़की का आप देखिए, लड़की का सुंदर से क्या रिलेशन हुआ कि वो दिखने में कैसा है, तो वो दिखने में कैसा है उससे बात करते हैं। तो लड़के जब दिखने में अच्छे होते हैं तो उनके लिए क्या यूज होगा? स्वरूपवान, आकर्षक, चमकीला, गोरा। देखिए गोरा तो एक कॉमन वर्ड हो गया, दोनों के लिए यूज हो सकता है। चमकीला जो होता है वो मनुष्य के लिए यूज होता नहीं है। अब स्वरूपवान एंड आकर्षक बचा। तो जैसे लड़कियां दिखने में सुंदर होती हैं और लड़के अच्छे होते हैं तो दिखने में आकर्षक होते हैं, तो हम यहां यूज करेंगे आकर्षक।
तो यहाँ आपका अपीयरेंस हो गया। तो जो अपीयरेंस होता है मतलब दिखने में जो चीजें एक जैसी होती हैं, जैसे पानी की बात करें तो लिक्विड है, और अगर हम लोहे की बात करें तो वो सॉलिड है। तो उसको उसकी अवस्था के अनुसार कोई वस्तु अपनी अवस्था के अनुसार देखी जाए। जैसे अब कोई चीज कैसे बहती है, चलती है, या फिर वो दिखने में कैसी होती है, ठोस, खोखली, तो उस अनुसार भी हम संबंध बनाते हैं। तो सम्बन्धात्मक में ये सारी चीजें हमें याद रखनी है, इनका हमें बहुत यूज करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उसमें क्या कहता है। अब हमारी बात आती है फूड स्टमक, फूड और स्टमक। देखिए खाना और पेट, खाने और पेट की जब हम बात करते हैं तो वो एक दूसरे से कैसे रिलेटेड होता है। तो खाना जो है वो आपका पेट में जाके पचता है, तो फ्यूल का ऐसा ही हमें रिलेशन ढूंढना है। तो ये आगे फंक्शनैलिटी, फंक्शनैलिटी तो पेट क्या करता है, पेट क्या करता है, तो पेट क्या करता है, खाने को पचाता है। तो खाना कहां जाके खपत हुई खाने की, स्टमक में। तो फ्यूल की खपत कहां जाकर होगी, आपके इंजन में। जबकि ऑटोमोबाइल भी आंसर हो सकता है, रेल भी हो सकता है, प्लेन भी हो सकता है, लेकिन अगर आप ऑटोमोबाइल की बात करेंगे तो उसमें भी जब फ्यूल डालेंगे तो वो इंजन में जाकर ही उसकी खपत होगी। जबकि आप रेल में जाएंगे, रेल में फ्यूल डालेंगे तो वो भी उसकी अगर खपत की बात करते हैं, रेल में रखने की बात नहीं करनी है, उसकी खपत की बात हो रही है, फंक्शनैलिटी की बात हो रही है, तो वो भी इंजन में जाके खपत होगी। और प्लेन में भी अगर खपत करनी है तो उसके लिए इंजन की जरूरत होगी। तो हमारा इसका आंसर जो होगा वो इंजन हो जाएगा। रेस्ट बिजी, देखिए रेस्ट और बिजी एक दूसरे के अपोजिट हैं और मैंने ये बता चुका हूं कि आपको इनके अपोजिट यूज करने हैं। तो कोर्स होता है बेकार, जो गलत सी चीजें हो जाती हैं, खराब हो जाता है कुछ, उसको कोर्स कहते हैं, जबकि उसका अपोजिट जो होगा वो फाइन हो जाएगा। तो इसका मतलब ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। इस क्वेश्चन में अगर हम देखें तो वाटर ओशियन, इससे क्या संबंध पता चलता है आप लोगों को कि पानी जो है वो बड़ी मात्रा में कहां मिलेगा। तो पानी और ओशन का ये संबंध बन सकता है कि पानी बड़ी मात्रा में कहां पाया जाता है। उसी प्रकार सैंड मतलब रेत बड़ी मात्रा में कहां पाया जाएगा, तो उसका आंसर आपसे पूछा है। तो इसमें आ गया कैपेसिटी, कहां कितना कौन होल्ड कर सकता है, तो उस चीजों को आप याद कर सकते हैं।
तो कंटेनर भी कह सकते हैं, जो कंटेनर्स होते हैं वो भी इस कैटेगरी में शामिल किए जा सकते हैं। तो सैंड के लिए हो जाएगा डेजर्ट। अब इनके, इनसे अलावा हम यूज कर सकते हैं धार्मिक स्थल। तो धार्मिक स्थलों के बारे में मैं आपको थोड़ा बता देता हूं कि अगर हिंदू की बात करेंगे तो हिंदू जाएगा मंदिर में, तो वो पूजा पाठ जब भी करेगा तो उसका जो धार्मिक स्थल है वो मंदिर होता है। धार्मिक पुस्तकें भी उसके साथ आप याद कर सकते हैं कि हिंदू की जैसे गीता होती है, ईसाइयों की बाइबल होती है, तो उसी प्रकार से पहले हम, मैं आपको बता देता हूं कि धार्मिक स्थल, तो धार्मिक स्थल में हिंदू के लिए मंदिर होगा। सिख की अगर बात करेंगे तो सिख जाएंगे गुरुद्वारे में, तो सिखों को आपने देखा होगा वो गुरुद्वारों को, गुरुद्वारों की तरफ जाते हैं, तो वो उनका धार्मिक स्थल होता है। जबकि अगर पारसी की बात करते हैं, पारसी का बड़ा पूछा जाता है, तो वो अग्नि मंदिर में जाते हैं, तो उनका धार्मिक स्थल होता है अग्नि मंदिर। जबकि यहूदियों की बात करेंगे तो सिनेगोंग उनका धार्मिक स्थल होता है। ईसाइयों की बात करते हैं तो वो जाते हैं गिरजाघर, मतलब चर्च जो होता है, चर्च और गिरजाघर दोनों आपको ऑप्शन में दे सकता है, मतलब कभी चर्च दे देगा कभी गिरजाघर दे देगा, तो गिरजाघर भी चर्च को ही बोला जाता है। जबकि जैनियों की बात करेंगे तो जैनियों, जैनी जो होते हैं वो भी हिंदू धर्म से जुड़े हुए होते हैं, तो इसलिए वो भी मंदिर का ही यूज करते हैं, तो उनका धार्मिक स्थल भी मंदिर होता है। बौद्ध की बात करते हैं, जो बौद्ध समाज होता है तो वो विहार, उनका जो धार्मिक स्थल होता है वो विहार के नाम से जाना जाता है। जबकि अगर इस्लाम की बात करते हैं तो वो मस्जिद में जाते हैं, तो उनके लिए मस्जिद धार्मिक स्थल होता है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उसमें क्या कहता है, फ्रूट बनाना। तो यहां आपको बताया है कि जो फ्रूट है, मतलब जो बनाना है वो क्या है, मतलब यहां आपको देखना है वो किस कैटेगरी में लाई करता है। तो कैटेगरी जैसे बॉय है तो मेल है, मेल में आएगा, गर्ल है तो फीमेल की कैटेगरी में आएगी। एक छात्र है तो वो अगर कहां किस कैटेगरी में आता है, स्टूडेंट्स एक साथ इकट्ठे कहीं भी हो सकते हैं, स्कूल में हो सकते हैं, कॉलेज में हो सकते हैं, या किसी प्रोफेशनल कोर्सेज में हो सकते हैं। उसी प्रकार से अभी हमसे बोला है कि फ्रूट किस कैटेगरी में होता है, तो बनाना में होता है, तो इन दोनों का रिलेशन है कि बनाना। उसी प्रकार से मैमल, तो मैमल, मैमल की कैटेगरी में कौन आता है, तो मैमल होते हैं स्तनधारी। स्तनधारी जो होते हैं उनमें हमारे यहाँ कौन है, सिर्फ लायन है जो स्तनधारी होता है, बाकी और कोई स्तनधारी इनमें से नहीं होता। जबकि एनिमल में हम कंफ्यूज हो सकते हैं, इस आंसर को लेके हम कंफ्यूज हो सकते हैं कि लायन भी तो एनिमल में आता है, बट वो एक एक्यूरेट आंसर नहीं होगा, मतलब हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं कह सकते, हम ये नहीं कह सकते कि वो होगा ही होगा। तो क्या पता उस कैटेगरी में लायन ना आए, कोई और आ जाए तो वो भी एनिमल में काउंट होगा, तो उस कंडीशन में हमारा आंसर गलत हो जाएगा। तो यहाँ हम लायन आंसर करेक्ट बताएंगे और उसी पे टिक करेंगे। फिर नेक्स्ट आता है मैन बेबी। मैन और बेबी में क्या डिफरेंस होता है कि आदमी का जो प्रारंभिक स्तर है ना, मतलब जहां से उसकी शुरुआत होती है वो बेबी है, मतलब बच्चे से आदमी बनता है। तो किससे कौन बनेगा, मतलब इनको कहते हैं यंग वंस। उनके छोटे को क्या कहते हैं, तो यंग वंस होते हैं। तो यंग वंस को ज़्यादातर इंग्लिश में पूछा जाता है। तो जैसे इसके लिए मैं थोड़े बता देता हूं आपको, एस मतलब जो गधे होते हैं उनके जो यंग वंस होते हैं उनको फोएल कहते हैं, एफ ओ ए एल। जबकि बियर, ये कि एक कॉमन वर्ड होता है किसके लिए, बियर के लिए, वॉल्फ के लिए, फॉक्स के लिए, लायन के लिए, टाइगर के लिए। इनके बच्चे को कब कहा जाता है, सी यू बी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ये कई सारे के लिए एक अकेला वर्ड यूज होता है। कैट होती है बिल्ली, तो उसके बच्चों को किटन बोला जाता है, बिलोटने बोला जाता है। काउ काफ मतलब गाय बछड़ा। डियर होता है, फोन होता है, F A W N, deer मतलब हिरन के बच्चे को। डॉग होता है तो उसके बच्चे को पपी बोला जाता है। जब डक होता है तो डकलिंग बोला जाता है। फ्रॉग होता है तो टैडपोल बोला जाता है। गोट होता है तो किड बोला जाता है, या फिर मनुष्य के बच्चों को भी किड भी बोलते हैं और बेबी भी बोलते हैं, तो दोनों के लिए वही यूज हो सकता है। हैन है तो चिकन बोल सकते हैं, हॉर्स है तो कोल्ट बोल सकते हैं, सीप है तो लैम्ब बोल सकते हैं, स्टैग है तो फोन बोल सकते हैं। तो फोन दो के लिए यूज होता है, एक स्टैग के लिए तो वो भी एक प्रजाति होती है हिरणों की, तो इसलिए उन सब के लिए यूज कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन उनके यंग वंस पे डिपेंडेड है। तो मैन का जो यंग वन होता है वो बेबी होता है, जबकि जो फ्लावर का यंग वंस होते हैं, फ्लावर के यंग वंस मतलब जिससे फ्लावर बनके तैयार होता है, तो उसमें कली होता है। और कली क्या होता है, इसमें जो सारे ऑप्शन लिखे हैं इनमें कली जो होता है वो बर्ड होता है। तो बर्ड हम कहेंगे फ्लावर के लिए। तो फ्लावर के लिए जो रिलेशन मैन और बेबी का है वो ही फ्लावर और बर्ड का एक साथ होता है। आज आपने देखा कि सम्बन्धात्मक की इस वीडियो में हमने सारे टॉपिक्स पे बात की, किस किस के बीच में ये रिलेशंस फाइंड आउट हो सकते हैं। थोड़े मैंने आप लोगों को आइडिया भी दिए, इनकी एक पीडीएफ बना के मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों तक पहुंचाऊं नेक्स्ट वीडियो या उससे नेक्स्ट वीडियो के दौरान। जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ कर लीजिए, मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है। और जब भी चैनल सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही मैं कोई भी वीडियो आपकी डालूं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू tricks और न्यू कॉन्सेप्ट क्वेश्चंस के साथ। Thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.